हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर ले आए हैं आपके लिए एक new video with new artist. आज हम जिस आर्टिस्ट के बारे में बात करेंगे वो हमारे इंडिया के फेमस आर्टिस्ट हैं। ऑयल पेंटिंग इंडिया में लाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। So without wasting our time let's start the video. But उससे पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हम जिस आर्टिस्ट के बारे में जानेंगे वह है राजा रवि वर्मा। वैसे इनके नाम के आगे राजा के अलावा बहुत सी और विशेषताएँ जोड़ सकते हैं, जैसे India's first oil painter, founder of oil painting in India, रचना चित्र के विषयों के खोजकर्ता, भारत को विदेश में कला के ज़रिए प्रसिद्ध करने वाले कलाकार। तो हमारे इन महान कलाकार का जन्म 29 अप्रैल 1848 में उस समय के त्रावणकोर संस्थान के कोट्टायम शहर के पास के किलिमिन्नूर गांव में हुआ, जो आज केरला में है। उनके घर में संस्कृत विद्या को बहुत मान था। उन्होंने उनके पिता से संस्कृत ग्रंथों का ज्ञान प्राप्त किया और उनकी माँ नृत्य निपुण थी, जिनसे उन्हें कला ज्ञान मिला। उनके अंकल भी एक व्यक्ति चित्रकार थे। रवि वर्मा के छोटे भाई राज वर्मा भी चित्रकार थे। वे रवि वर्मा के चित्रों में बैकग्राउंड भरने का काम करते थे। आगे त्रावणकोर के राजघराने में उनकी शादी हुई, जिससे उन्हें राजमहल में रहकर कलाकृति बनाने का मौका मिला। 1868 में त्रावणकोर में ब्रिटिश चित्रकार जो ऑयल पेंटिंग में माहिर थे, थियोडोर जेनसन को दरबार में आमंत्रित किया गया। वह पेंटिंग बनाते वक्त किसी को दिखाते नहीं थे, पर महाराज के दबाव के कारण जेनसन को पेंटिंग करते वक्त देखने का मौका रवि वर्मा को मिला। उस समय दरबार में रामस्वामी नायडू नाम के चित्रकार ऑयल पेंटिंग किया करते थे। रामस्वामी नायडू को राजा रवि वर्मा का प्रतिस्पर्धी माना गया है। ऐसी कहानी है कि पहले रामस्वामी नायडू, जिन्हें ऑयल पेंटिंग के बारे में ज्ञान था, उन्होंने राजा रवि वर्मा को सिखाने से इनकार कर दिया, पर फिर उन्होंने जिद पकड़कर यह कला सीखी और इस काम में नायडू जी के एक शिष्य ने उनकी गुप्त तरीके से मदद भी की। आगे उन्हें बहुत से व्यक्ति चित्र और अलग प्रकार के चित्र ऑयल कलर मीडियम में बनाए। 1870 में उन्होंने कमर्शियली काम करना स्टार्ट कर दिया। इसी साल उन्होंने बनाए हुए त्रावणकोर के महाराजा और महारानी के पोर्ट्रेट को वीर श्रृंगला संस्थान का सर्वोच्च सम्मान दिया गया। उनकी विशेषता यह थी कि वह वेस्टर्न आर्ट मीडियम और स्टाइल का इस्तेमाल करके भारतीय विषय, देव देवता को चित्रित करते थे। उस समय Indian art style 2D form में थी और राजा रवि वर्मा की स्टाइल 3D। इस वजह से उन्हें काफ़ी लोकप्रियता मिली। 1873 में फाइन आर्ट एग्जीबिशन मद्रास के एग्जीबिशन में उनकी नायर लेडी पेंटिंग को गोल्ड मेडल मिला। उसी साल उसी पेंटिंग को ऑस्ट्रिया के वियना के एग्जीबिशन में गोल्ड मेडल और सर्टिफिकेट मिला।
1874 में उनके अ तमिल लेडी प्लेइंग शरबत इस पेंटिंग को मद्रास एग्जीबिशन में गोल्ड मेडल मिला। नेक्स्ट ईयर शकुंतला पत्रलेखन इस पेंटिंग को गोल्ड मेडल मिला और उसे ड्यूक ऑफ बकिंगहैम ने खरीदा। 1881 में बड़ौदा के महाराज सयाजी राव इन्होंने रवि वर्मा जी को बड़ौदा बुलाया और उनसे बहुत सी भारतीय कथाओं पर आधारित पेंटिंग्स बनवा के ली, जो अभी बड़ौदा के फतेह सिंह म्यूजियम में है। भारत में पहली लिथो प्रेस भी राजा रवि वर्मा ने ही लाई। उन्होंने अपने पेंटिंग्स के प्रिंट निकाले ताकि हिंदू देवी देवताओं के पेंटिंग्स कॉमन पीपल तक पहुँच सके। इनके जीवन पर आधारित एक मूवी भी आई है, डायरेक्टर केतन मेहता की मूवी रंग रसिया, जो साल 2008 में लंदन फ़िल्म फेस्टिवल में रिलीज़ हुई और इंडिया में 2014 में रिलीज़ की गई। इसमें एक्टर रणदीप हुड्डा ने राजा रवि वर्मा का रोल अदा किया है। और मलयालम मूवी मकर मंजू भी राजा रवि वर्मा जी के जीवन पर आधारित है। उन्हीं के जीवन पर आधारित डॉक्यूमेंट्री भी प्रसिद्ध है। 1904 में ब्रिटिश किंग की ओर से वॉयसराय लॉर्ड कर्जन ने वर्मा जी को कैसर ए हिंद गोल्ड मेडल से सम्मानित किया। भारतीय कला में उनके विशाल योगदान को देखते हुए केरल सरकार ने राजा रवि वर्मा पुरस्कार के नाम से एक पुरस्कार की भी स्थापना की है, जो हर साल कला और संस्कृति के क्षेत्र में उत्कृष्टता दिखाने वाले को प्रदान किया जाता है। उनकी पैंसठवीं पुण्यतिथि पर इंडिया पोस्ट ने रवि वर्मा और उनकी प्रसिद्ध पेंटिंग दमयंती और हंस को दर्शाते हुए एक स्मारक डाक टिकट जारी किया। तो यह थे हमारे इंडिया के फ़ेमस Artist_Rajaravivarma। इनकी कौन सी पेंटिंग आपको अच्छी लगी ये हमें कमेंट करके बताएँ, और आप कौन से आर्टिस्ट के बारे में और जानना चाहते हैं ये भी हमें कमेंट करें, और वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।